नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss. आइए बात कर लेते हैं bigg boss OTT के कल रात के ज़बरदस्त एपिसोड की, जहां पर कुछ कंटेस्टेंट की ज़बरदस्त ज़बरदस्त नेक्स्ट लेवल की हिपोक्रेसी, दोगलापन देखने को मिला। ऐसे कंटेस्टेंट जिन्हें कि अभिषेक की बोली हुई हर बात एक बदतमीजी लगती थी, ये लोग अभिषेक की परवरिश, अपब्रिंगिंग, फैमिली तक पहुंच जाया करते थे, लेकिन उन्हीं के साथ बैठा एक लौंडा किसी लड़की को साली बोल देता है तो वो पूजा भट्ट और वो फलकनाज जो कि फेमिनिज्म की ब्रांड एम्बेसडर बनी फिर रही हैं, रिस्पेक्ट, मोरालिटी, नैतिकता के ऊपर 1760 तरह के ज्ञान बांटती फिरती हैं, लेकिन अविनाश ने जिस तरह से साली शब्द का प्रयोग करा, आश्चर्य की बात है कि दबंग अंदाज में उंगली दिखा दिखा करके, आंखें बड़ी मेढक जैसी आंखें कर करके लोगों पर चढ़ने की कोशिश करने वाली फलक और पूजा भट्ट एकदम मुंह में दही जमा करके बैठ गए। अविनाश की जगह ये साली शब्द का प्रयोग अगर एलविश ने या फिर अभिषेक के मुंह से ये वर्ड निकले होते तो भूचाल आ चुका होता। खैर, इन सारी चीज़ों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, उसके पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब। तो bigg boss OTT का ये जो एपिसोड था यानी वीकेंड का वार, जिसमें कि सलमान खान के ना आने की अपडेट्स पहले ही आ चुकी थी, कृष्णा अभिषेक आया और कृष्णा अभिषेक ने थोड़ा हंसी मजाक, फन और जो कंटेस्टेंट बड़ी बड़ी बातें करके आए थे, कैसे वो वड़ा पाव खा रहे हैं। वैसे कृष्णा अभिषेक ने ये जो बड़ी बड़ी बातें, वड़ा पाव खाते वाला जो सेगमेंट था जिसमें फलक की बैंड बजा करके रख दी, तबीयत से धज्जियाँ उड़ा दी, फलक जो बड़ी बड़ी बातें करके आई थी, और फलक का जो एकदम खासम खास है सो कॉल्ड हीरो नंबर वन, जो कि हैश टैग हीरो नंबर वन का हैश टैग लेकर के आया था, वो हीरो कम फिसड्डी नंबर वन, अरे वहां पर भी नंबर वन आ जाता है। एक्चुअली में ये जो जनता का जो टैग मिला था इसको अविनाश को, जनता का टैग तो खैर इस एपिसोड में <laughs> कृष्णा ने वो जो नई वाइल्ड कार्ड आई है, क्या नाम है, अक्षता ऐसा ही कुछ नाम है, उसे वो जनता वाला टैग दे दिया। ये तो मैंने भी कहा था कि जो एक कंटेस्टेंट आई है वाइल्ड कार्ड बन करके, वाइल्ड कार्ड कम, ये दोनों एलविश और वो जो लड़की, ये मेहमान बन करके आए हुए हैं, ये सिर्फ चुनिंदा दिनों के मेहमान हैं, कुछ कंटेस्टेंट को जगाने के लिए इन्हें यहाँ पर भेजा गया है। और कहना गलत नहीं होगा कि मेकर्स ने जिस काम के लिए एलविश को और इस वाइल्ड कार्ड को भेजा है, एलविश तो अपना काम ईमानदारी से कर रहा है और सो कॉल्ड हीरो नंबर वन की जो बैंड बजाई है, नहीं बैंड नहीं, सिस्टम हैंग कर दिया भाई एलविश ने तो अविनाश सचदेवा का। अविनाश सचदेवा बोलता जरूर है खुद को हीरो नंबर वन, लेकिन एक्चुअली में वो इसकी डॉली बिंद्रा की सस्ती और एकदम चीप कॉपी बन चुका है। डॉली बिंद्रा भी अपने सीजन में ओए बाप पे मत जाइयो, बाप पे मत जाना, बाप पे मत जाना, उसी तरह से ये अविनाश सचदेवा यहां पर एलविश के ऊपर चढ़ने था कि बाप पे मत जाना, बाप पे मत जाना, बाप पे मत जाना। और अगर आपने ये जो पूरा इंसिडेंट हुआ एलविश और इसके अविनाश के बीच में, बेवकूफ का बच्चा बोला था इसने एलविश ने पहले, हालांकि तब तो शायद इसने अविनाश ने ध्यान दिया नहीं, आर्ग्यूमेंट पर आर्ग्यूमेंट होते रहे और एलविश की भी तारीफ करनी पड़ेगी, बंदा पीछे नहीं हटा, उसने बोला कि एक बार बोलूंगा, दो बार बोलूंगा, तीन बार बोलूंगा, बेवकूफ का बच्चा। और आप अविनाश का दोगलापन देखिए कि अविनाश बोलता है कि जो बोलना मुंह पर बोल, पीठ पीछे काय बोलता है, मुंह पर बोल, मुंह पर बोल, मुंह पर उसने बोल दिया बेवकूफ का बच्चा, तो भी इनके गुर्दे छिल गए। और वो जो सीन था जहां पर ये अविनाश आता है बाहर, वहां पूजा भट्ट और फलक रहते हैं, एकदम गुस्से में आता है, बॉडी लैंग्वेज ऐसी कि अभी किसी को मार देगा जाकर के। और फलक तो हमेशा से चाय से ज़्यादा केतली गर्म वाले तेवर में रहती हैं कि बदतमीज़ है, ये है, वो है। इनफैक्ट एपिसोड का जब स्टार्ट हुआ था, जब कृष्णा ने कहा कि घर में क्या चल रहा है आइए देखते हैं, तो हम देखते हैं कि एक दिन पहले पूजा भट्ट और जिया के बीच में जो तनातनी हुई थी, उसके बाद हम देखते हैं कि फलक बात कर रही है इससे पूजा भट्ट से। तो जिया से जो उसका पूजा का आर्ग्यूमेंट हुआ, इन बिटवीन वहां पर एंट्री कर देती हैं एलविश की। ये फलक नाज एलविश को ड्रैग करके ले आती हैं। उसने आपको जायजी ताईजी बोला, ताईजी कब से कोई गाली हो गई, आप देख लीजिए साली शब्द इनको गाली नहीं लगती है, लेकिन ताईजी या जायजी जो बोला ये तो बड़ा बेकार वर्ड हो गया है, बड़ी गुस्सा आती है, ऐसा वैसा बोल दूंगी। फलक को आप हमेशा देखना चाय से ज़्यादा केतली गरम, वो पीठ पीछे ही जितना कुछ होता है ना वो पीठ पीछे ही बोल पाती है। वो ऐसा है, मैं गुस्सा आएगा मैं तो बजा दूंगी, मैं तो ये कर दूंगी, मैं तो सुना के रख दूंगी, लेकिन मुंह पर कभी कुछ नहीं। ये पॉइंट सलमान खान ने भी हाईलाइट करा था कि पीठ पीछे ही निकलता है अविनाश का, फलक का, सामने ये कुछ नहीं बोल पाते हैं। एक वो चिट्ठी वाली टास्क थी, आपको याद होगा, चिट्ठी में तो अविनाश ने सब लिख दिया था पूजा के बारे में, लेकिन मुंह पर नहीं, वो चार घंटे पहले था, अब पूजा जी ठीक है, अभी जेंडर बायस भी नहीं है, एकदम मुझे कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पीठ पीछे पूजा ऐसी है, प्रिंसिपल है, ये है, वो है। And same goes to Falak Naz. Falak Naz का और एलविश का कोई मुद्दा है ही नहीं, और एक्चुअली में देखा जाए तो फलक नाज के कहीं कोई मुद्दे हैं ही नहीं, क्योंकि वो तो भेड़ चाल में चल रही हैं। बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना की जो कहावत है उसे बदल देना चाहिए। बेगानी शादी या फिर बेगाने मुद्दों में फलक दीवानी, न लेना एक न देना दो, लेकिन हम बिगुल बजा करके पहुंच जाएंगे। चाय से ज्यादा केतली गर्म रहती है फलक नाज की। और शायद कोई मेरी बात से अग्री करे ना करे, लेकिन फलक नाज जो है ना वो अपनी अपब्रिंगिंग दिखा रही है कि वो उससे कुछ होता जाता नहीं है, बस बड़ी बड़ी बातें करती है और हमेशा गलत चीज़ का स्टैंड लेती है। पूजा को अगर ताईजी बोला तो भाई फलक तेरे गुर्दे काहे छिल रहे हैं, ये तो मतलब वही हो गया ना सस्ते स्लेव वाला अंदाज। पूजा को जिसने जो बोला वो पूजा और सामने वाले का मैटर है, लेकिन पीबी को ताईजी कैसे बोल दिया, मेरी मालकिन को ताईजी कैसे बोल दिया, मैं तो बहुत कुछ बोल दूंगी, मुझे बदतमीज लगता है वो, मेरे से तो हो ना जाए, मैं तो सुना के रख दूंगी, धर दूंगी। वैसे बिग बॉस सोलह में भी थी ना, धर दूंगी, चीर दूंगी, फाड़ दूंगी। कल आपने देखा वो खतरों के खिलाड़ी का स्टंट, गिर गई थी मैडम बेलन वाली, सिलबट्टा वाली। खैर उस पर हम आएंगे थोड़ी देर के बाद। तो यहाँ पर जिया और इसका पूजा भट्ट का पैचा वगैरह होने की शुरुआत हो जाती है। इन बिटवीन पता चलता है जड को कि यार ये जिया जिसे वो दूध पीती बच्ची समझ रहा था, बीस इक्कीस साल की समझ रहा था, वो तो ऑलमोस्ट तीस साल की है। अब तीस साल की बेटी और अड़तीस साल का बाप, भला आठ साल में कौन बाप बन सकता है? तो जड और जिया कैसे पब्लिक को बेवकूफ़ बना रहे थे, फादर एंड डॉटर का रिलेशन लेकर के चल रहे थे। लेकिन इस एपिसोड में जड को पता चलता है ओ my God ये तो ऑलमोस्ट तीस साल की है, तो डॉटर फादर वाला एंगल तो मतलब पब्लिक पकड़ लेगी। और ये जेड और ये जिया ये ऐसे प्रिटेंड कर रहे थे कि पब्लिक क्या है, पब्लिक को तो कहाँ ही पता चलेगा, हम तो अपनी नौटंकी करते रहेंगे। कल मैंने पूजा वर्सेस जिया की फाइट में जिया का एक स्टैंड लिया था, मतलब जिया को मैंने सही कहा था। It does not mean कि जिया एकदम से सही हो गई है। जिया जो है ना वो पूजा भट्ट का एक माइल्ड या फिर एकदम नया नया वाला वर्जन आप बोल सकते हैं, वो भी नेक्स्ट लेवल के कार्ड खेलती है। मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाला था इसके जिया के रोने वाले थोबड़े का, मैंने कहा वुमन कार्ड खेल रही है, तो कुछ कमेंट आए कि भाई वो कब वुमन कार्ड खेली, तो भाई प्लीज़ याद कीजिए वो टॉर्चर वाली टास्क, एक तरफ हो दम है तो हिला के दिखाओ, दम है तो मेरे को उठा के दिखाओ, थोड़ी देर के बाद दिखा दी तुम लोगों ने अपनी हैवानियत, तुम एक लड़की को ऐसे ही टॉर्चर कर सकते हो, तुम ऐसे ही गिर सकते हो, मिर्ची डाल रहे हो। दो मिनट के बाद घंटा नहीं हिलूंगी अब तो, दम है तो हिला के दिखाओ, मतलब दम है तो हिला के भी दिखाओ। थोड़ी देर बाद आंख में मिर्ची लग गई, टॉर्चर हो रहा है। तो ये जो त्रिया चरित्र ये जिया जो है ना, ये भी नेक्स्ट लेवल के खेलती है। और जिया के बारे में एलविश ने कई बार हिंट दी हैं इसको अभिषेक को, लेकिन अभिषेक जो है वो जिया की भक्ति में ऐसा डूबा है कि अब तक ऊपर आने का नाम नहीं ले रहा है। जबकि कल कृष्णा अभिषेक ने भी जेड की जिया बोला, तो जिया के लिए शायद अभिषेक के मन में कुछ सॉफ्ट फीलिंग्स होंगी, कुछ स्पेशल फीलिंग्स होंगी। तो कहीं ना कहीं जैसे ही वो कृष्णा अभिषेक बोलता भी है ना कि जड़ की जिया, तो अभिषेक का मुंह नीचे को लटक गया था। अभिषेक वैसे भी दो तीन दिन से डाउन ही चल रहा है, लेकिन हाँ Fukra Insaan यानी कि अभिषेक ने कल स्टैंड काफ़ी अच्छी ली है। जिस तरह से अविनाश ने मनीषा को साली बोला, तो it was Abhishek only जिसने बोला ये कौन सा तरीका होता है भाई बात करने का, गुस्सा है लेकिन अपनी लैंग्वेज की मर्यादा तो रखो। फिर जो बेबिका ने जो कैरेक्टर असासिनेशन किया था मनीषा का, वहाँ पर भी अभिषेक ने काफ़ी अच्छा स्टैंड लिया। और एलविश और अविनाश की लड़ाई में <laughs> जब एलविश ने कहा कि बेवकूफ़ का बच्चा, ये एक्चुअली में अविनाश बेवकूफ़ का बच्चा है, ये चीज़ ना अभिषेक को बोलनी थी कि जब हमने आपसे कहा था भैया डेयरिंग वाली टास्क में अपनी दाढ़ी जो है वो शेव कर दो पूरी तरह ब्लेड से नहीं तो आप ट्रिम तो कर लो, तब ये बेवकूफ़ का बच्चा क्या बोला था, अरे मेरे को एलर्जी है रेजर से, मैं ट्रिम नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकता, मैं डेयर नहीं कर सकता। लेकिन बीते दो चार दिनों से तो बड़ा क्लीन शेव लुक में घूम रहा है, तब एलर्जी नहीं हुई क्या? तो ये बेवकूफ़ के बच्चे जैसी हरकतें तो है। और ये बेवकूफ़ का बच्चा कब से गाली हो गई यार, हम तो स्कूल में भी खूब सुना करते थे गधे का बच्चा, उल्लू के पट्टे हैं। तो मतलब छोटी छोटी बात के ऊपर आना, एकदम से भौकाल बना करके तेवर दिखा करके देखो अब मैं लड़ूंगा लड़ूंगा, मैं लड़कियों पर ही नहीं चढ़ता हूँ, मैं मर्दों से भी लड़ सकता हूँ, ये स्टेटमेंट देना चाहता था ये सो कॉल्ड हीरो नंबर वन, जो कि हकीकत में डॉली बिंद्रा की सस्ती और चीप कॉपी बन चुका है और उसमें कुछ भी नहीं है। बड़ी बड़ी बातें हैं, वड़ा पाव खाता है ये अविनाश, और इसकी जो संगत है फलक, मतलब मेड फॉर ईच अदर हैं and they are actually mad for each other also. दोनों एक दूसरे का हगा साफ करने में लगे रहते हैं, दोनों एक दूसरे को पसंद भी करते हैं इसीलिए क्योंकि इनकी थिंकिंग, क्वालिटी, माइंडसेट सब एक ही जैसा। और हाँ, दोनों पीबी पीबी के भक्त जो हैं, जो पीबी बोलेगी वो हम करेंगे और पीबी के खिलाफ एक भी शब्द नहीं सुनेंगे। भले ही वो किसी ने पीबी से कहा हो, हमसे नहीं कहा, लेकिन हम तो भैया पीबी के गुलाम हैं। पीबी को किसी ने बोला तो हम उससे चार बोलेंगे। पीबी का दुश्मन यानी हमारा दुश्मन। जय पीबी मैया की।
और ये तो आपने देखा ही ना, जब फलक कह रही थी पीबी आपको जाई जी बोल दिया, ताई जी बोल दिया, मैं तो बर्दाश्त नहीं करती। अरे वो पूजा और वो देख लेंगे ना, मतलब पूजा को ताई जी क्या बोल दिया भैया, फलक के गुर्दे छिल गए। और अविनाश को आईना क्या दिखा दिया इसने, एलविश ने, तो अविनाश के भी गुर्दे छिल गए। तो अविनाश और फलक हाथ धो करके मतलब कहीं ना कहीं एलविश के खिलाफ एक मोर्चा खोल चुके हैं। मतलब उन्हें बस ये चाहिए कि हम एलविश को चार बातें सुना दें तो हम बड़े महान दिखेंगे। जहां पर कि अविनाश जो है वो बेफालतू के मुद्दे कर रहा था, मतलब उसको दिखने के लिए फुटेज चाहिए था, क्योंकि एक दिन पहले इसने बोला था ना, इसने एलविश ने कि अविनाश तुम तो फट्टू हो, दिखते भी नहीं हो, ऐसे वैसे। तो इस एपिसोड में दिखने के लिए भर भर के इसको अविनाश को एलविश मिल गया। और बाद में कृष्णा ने तो सम्मान समारोह का आयोजन किया ही था कि भाई एलविश आपकी वजह से ये सोया हुआ शेर जाग तो गया। तो एलविश क्या बोलता, सर शेर नहीं है ये बिल्ली है, मैंने तो बिल्ली को लात मार दी, ये तो हीरो नंबर वन क्या हीरो का एच भी डिजर्व नहीं करता है। क्वेश्चन आंसर हो रहे थे कृष्णा और एलविश के बीच में, लेकिन आपने देखा कैसे गुस्से में खुन्नस में ये अविनाश बीच बीच में कूद रहा था, सो कॉल्ड जेंटलमैन, जिसने कि मनीषा के लिए साली साली जेल चली जाती, मतलब साली शब्द का प्रयोग अविनाश कर सकता है, बट वो दूध का धुला है, उसके ऊपर ना पूजा भट्ट चढ़ेंगी, ना फलक चढ़ेंगी और ना ही घर की बाकी महिलाएं चढ़ेंगी। लेकिन एलविश के या फिर अभिषेक के एक एक वर्ड को ये लोग पकड़ लेते हैं कि ऐसा कैसे बोला, वैसा कैसे बोला, who the hell are you, ये वो ये वो। और एक जो कंट्रोवर्सी कल एक और हुई है, वो बेबिका ने क्या वाकई में बिच बोला था इसको मनीषा को? हालांकि जहां तक मैंने सुना बेबिका का वर्ड कुछ ऐसा था कि लैंग्वेज लैंग्वेज बोला था उसने और बेबी उसको सॉरी मनीषा को बिच सुनाई दिया। हालांकि उसके बाद ये मुद्दा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, इन बिटवीन कैरेक्टर असैसिनेशन भी कर देती है मनीषा की एक टाइम की खास फ्रेंड, ये क्या नाम इसका, बेबिका, मर्दों को देख करके गिरगिट की तरह रंग बदलती है, फिसलती है, कैरेक्टर असैसिनेशन कर देती है बेबिका किसी का भी। बट बेबिका के ऊपर वही अल्फाज आप घुमा फिरा कर डाल दो तो सामने वाला बॉडी शेमर हो जाता है। लेकिन क्या बेबिका लोगों की बॉडी शेम नहीं करती है? क्या ये बेबिका लोगों के कैरेक्टर असैसिनेट नहीं करती है? पूजा भट्ट का आप एक अलग ही साइड देखते हैं, जब बेबिका गंदगी मचाती है तो पूजा भट्ट चुप रह जाती है। हालांकि पूजा को मनीषा भी पसंद है, तो वो जैसे तैसे माहौल को शांत कराने की कोशिश करती है। और वीकेंड आने वाला था तो पूजा जो है वो जिया से भी पैचा वगैरह कर लेती है। इधर जिया के अलग गुर्दे छिल गए हैं, ये तो यार मेरे को कल तक बच्ची समझ रहा था, अब मेरे को फर्क नहीं पड़ता, मैं जो हूँ मैं तो अपने लिए स्टैंड लूंगी, ये वो मैंने थोड़ी बोला था कि मैं छब्बीस की सत्ताईस की हूँ, उसको लगा मेरा प्रॉब्लम थोड़ी है। तो जिया क्या नेक्स्ट लेवल का घटिया गेम खेल रही है। मतलब देखिए मुझे एक, एक वाकया याद आ रहा है जब वो पलक पुसरवानी, वो नयन सुख लेने वाली है, आपने तो पलक को देखा ही होगा ना, जेड जो है वो वर्कआउट कर रहा था, तब ये पलक और जेड की सो कॉल्ड बेटी नयन सुख ले रहे थे और उस एपिसोड में वो जेड जिया का हाथ पकड़ करके जीभ निकाल करके चाटने की एक्टिंग भी करता है। क्या फादर डॉटर ऐसा करते हैं? तो ये किसको बेवकूफ़ बना रही है जिया और जेड?
जो लोग जिया को पसंद करते हैं वो डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन मुझे जिया टोटली फेक लगती है। वो मतलब के लिए किसी को दोस्त बना लेती है, मतलब के लिए बाप बेटी का रिश्ता, मतलब के लिए हक करना, मतलब के लिए एक रजाई में बैठना, मतलब के लिए एक दूसरे को किस वही कर लेना, मतलब के लिए कमर में हाथ डलवा के बैठ जाना, फिर बाद में उसी से आर्ग्यूमेंट करना कि मैंने थोड़ी बोला that's not my lookout, मेरी जो बचपन की फोटो जो लड़की है ना उसे सबने दबाया था, अब मैं नहीं चाहूंगी कि उस लड़की को ही दबाए, मैं उसे प्रोटेक्ट करूंगी। और ये लीला वो किसके सामने खेल रही थी? फलक के साथ। और फलक को इस महानता की फर्जी एक्टिंग के लिए जितने ऑस्कर, नोबेल जितने भी हैं सारे अवार्ड मिल जाने चाहिए। यहाँ पर सलमान खान नहीं थे, यहाँ कृष्णा था। कृष्णा ने यहाँ पर पूरी तरह से तो नहीं, लेकिन थोड़े थोड़े बड़ी बड़ी बातें बड़ा पाव खिला करके फलक को कहीं ना कहीं थोड़े से जिल्लत के लड्डू तो खिला दिए। और जिल्लत के लड्डू जो है वो तो अविनाश के खाते में भी आए हैं। तो ये एपिसोड इन्हीं सारी चीज़ों के इर्द गिर्द ही घूमा है। और बाकी जो एलिमिनेशन वगैरह होंगे, ये जो कंटेस्टेंट ने पीठ पीछे एक दूसरे को क्या बोला क्या नहीं बोला है, ये सारी बातें हम आज रात के एपिसोड में देखेंगे। मैंने अपने वीडियो में ये जो नई वाइल्ड कार्ड आई है, क्या नाम है इसका, अभी तक नाम याद नहीं हुआ, इसको मैंने ऑडियंस या फिर जनता का मेंबर बोला था कल, और वही चीज़ कृष्णा ने भी बोल दी कि अविनाश इस लड़की को thank you बोलो, क्योंकि इस लड़की ने आते से ही तुम्हारा वाला टैग ले लिया है। पहले तुम जनता के मेंबर थे, अब ये लड़की, क्या नाम इसका यार, ये इसका नाम अब तक याद नहीं हो मुझे, ये जनता का मेंबर बन चुकी हूँ। और साथ ही साथ I think Krishna ने इसको फलक को कैमरा नंबर दो सौ बाईस ऐसा भी कुछ बोला था ना, कैमरा मतलब देखती है, अब गुस्सा करूंगी, सिचुएशनल अब्यूज पर अब बोलूंगी, अब बोलूंगी, कब बोलेगी मैडम, चार वीक तो हो चुके, मैं तो बोलूंगी, मेरे को गुस्सा आ रहा है, मैं तो मुंह तोड़ दूंगी। लेकिन मुंह पर ऐसा नहीं करना था आपको, बड़ी बड़ी आंखें करके, लिपस्टिक लगा के, मेकअप करके, ऐसा नहीं करना था, वो बड़ा बदतमीज है। एलविश के ऊपर भी ये जिया और ये फलक बोल ही रहे थे ना, कुछ कुछ बोली थी ये फलक, कुछ पंजाबी में बोली थी या क्या बोली थी, ऐसे न शक्ल न मत्था ऐसे करके कुछ बोली थी। और ये अविनाश भी उसे ढीला बोलता है, लहरिया बोलता है, ये इनकी लैंग्वेज है, आप देख लीजिए। फिर जब इनके ऊपर चीज़ें पलट करके आती हैं, बेवकूफ़ का बच्चा तो बाप पर कैसे गया, तुम किसी को ढीला बोल रहे हो, लहरिया बोल रहे हो, तुम किसी के घुटने में अकल है, अपब्रिंगिंग जनाना, मतलब सारे जो अधिकार है वो टीवी जो माफिया के लोग हैं ना, टीवी के जो एक्टर्स हैं या जो टीवी कम्युनिटी के लोग हैं, इन्हें हर चीज़ के लाइसेंस प्राप्त हैं। ये किसी को साली भी बोल सकते हैं, लेकिन सामने वाले के मुँह से कुछ भी निकल जाए, ओ तो तेरी अपब्रिंगिंग ऐसी है, तुम्हारी घटिया अपब्रिंगिंग है, तेरा माँ बाप भी ऐसे होंगे, बाप दादा से भी ऐसी बात करता होगा। तो ये दोगलापन, हिपोक्रेसी जो है ना टीवी एक्ट्रेस सेलिब्रिटीज की भर भर के दिखाई देती है। चलिए ये तो हो गई बिग बॉस ओटीटी की बातें, क्योंकि इन बातों के अलावा कुछ मेजर हैपनिंग वगैरह डिस्कस करने लायक मटेरियल था नहीं। अब बात कर लेते हैं खतरों के खिलाड़ी की। खतरों के खिलाड़ी का कल का जो एपिसोड था, जहां पर Rohit Shetty ने पब्लिक को बेवकूफ़ बनाने की भर भर के एक्टिंग करना शुरू कर दी कि जंगल होगा, होटल नहीं होगा। मुझे लग रहा है कि एंडमॉल, colors, Jio cinema, Banijay Asia, इन सबको जंगल से बहुत प्यार है। आपने देखा था बिग बॉस पंद्रह के अंदर जंगल होगा, कैसा नकली सा जंगल था, आपने सबने देखा। अब यहाँ पर कल खतरों के खिलाड़ी में जंगल में रहेंगे, लेकिन आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि जंगल तो मतलब एक ऐसा ही शिगुफा है, ये लोग बाकायदा होटल में जाएंगे, क्योंकि जिस तरह से पहला स्टंट दिखाया था, जो कि हमें पता ही नहीं चला कि पहला स्टंट भी चल रहा है, जिस तरह से Rohit Shetty ने इंट्रोडक्शन दिया, फिर एंट्री ली, फिर चौपर में बैठ गए, चौपर के नीचे सब अंगूर के गुच्छों की तरह लटक रहे थे, और वहां पर तीन लोग जो कि ये स्टंट के एंड तक टिके रहे, वो shiv THAKRE था, एक वो अरिजीत करके, भाई क्या बॉडी है, मुझे मस्त मस्त लग रहा है वो बंदा, और एक वो सोंडुस। ये तीन लोग पहला स्टंट जीत जाते हैं। और सो कॉल्ड वो बेलन वाली दीदी की लाडली, गा, गाड़ दूंगी, मार दूंगी, मार मार के मोर बना दूंगी, वो बिग बॉस के 16 की जो सो कॉल्ड मर्दानी थी वो ये पहले स्टंट में छपाक करके गिर जाती है। हालांकि पहला स्टंट था और पहला ही एपिसोड है तो इतना ज़्यादा मैं हार्श नहीं जाना चाहूँगा, क्योंकि जिस तरह से वो लटक रहे थे, जो लटक रहा है वही बेहतर समझ सकता है। हाथ की ग्रिप छूटती है, ग्रेविटी आपको नीचे खींच रही होती है, तो पहले स्टंट के ऊपर इतना ज़्यादा हार्श नहीं जाऊंगा। बस अर्चना के फैंस को चिढ़ाने के लिए मैंने ये सब बोल दिया कि मार दूंगी गाड़ दूंगी, जहां मारना है गाड़ना है वहां वो कितना मारती है गाड़ती है, ये हम आने वाले दिनों में देखेंगे। तो पहला जो स्टंट था वो शिव, अरिजीत और वो सोंडुस फतेह कर लेते हैं, जीत जाते हैं। उसके बाद Rohit Shetty बोलता है जाओ जंगल में, तो जंगल में जाने की एक्टिंग। उसके बाद तकरीबन 15-20 मिनट का इंट्रोडक्शन, एक वो पिशाचनी वाली लॉयर जिन्हें इंट्यूशंस आते हैं, Rohit Shetty ने बोला भी कि तेरे को इंट्यूशन आते हैं तो तेरे को पता नहीं था कि तू सबसे पहले या दूसरे नंबर पे गिरने वाली है, तो उसका चेहरा देखने लायक था। और ये लॉयर पिशाचनी वाली, अच्छा एक चीज़ यहाँ पर मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि जो कंटेस्टेंट हैं खतरों के खिलाड़ी में, 2-3 लोगों को तो मैं अच्छे से जानता हूँ, उनके नाम भी मुझे याद हैं, लेकिन बाकी के जितने टीवी एक्टर एक्ट्रेसेस मॉडल्स वगैरह हैं उनके नाम अभी मुझे अच्छे से याद नहीं हो रहे, तो हो सकता है कि मैं जिक्र करूं किसी और का और नाम ले लूं किसी और का, तो प्लीज़ आप मेरी भावनाएं जो है वो समझ जाइएगा। तो जो पहला स्टंट था उसके बाद वो 20 या 25 मिनट का एक मोनोलॉग, कंटेस्टेंट का इंट्रोडक्शन, आप बीती, क्या डर है क्या नहीं, दुनिया जहां का, बहुत नेक्स्ट लेवल की वहां पर पंचायत, फेक हंसी, स्क्रिप्टेड जोक्स, वो शीजान का 70 दिन जेल में रहा, फिर वो अपना कि लाइफ अगर एक क्या है फाइट क्लब तो हम भी फाइटर हैं, ऐसा वैसा इस तरह की बातें। तो ये जो पिशाचिनी वाली जो सो कॉल्ड इंट्यूशन क्वीन है, ये जब वो स्टंट चल रहा था दूसरा वाला जहाँ पर फ्लैग्स निकालने हैं, एक राइट में जाएगा लेफ्ट में जाएगा, तो वहाँ पर जो सेकंड वाला स्टंट कर रहा था वो डीनो और एक और लड़की, तो ये बोली थी इंट्यूशन वाली मैडम की इन लोगों की तकनीक ही गलत है। लेकिन आयरनी कही है या क्या कही है कि ये नायरा जिनके लिए कह रही थी कि इनकी तकनीक ख़राब है, टेक्निक ही गलत है, वो लोग स्टंट जीत जाते हैं। क्योंकि जो पहले जो लोग गए थे वो दो लड़कियां गई थी, एक तो रूही थी और एक कोई अंजुम करके थी, क्या थी, वो लड़कियां भी काफ़ी अच्छा कर रही थी। एक तरफ बैलेंस बनाना है, फिर आपको सेंटर में आना है, फ्लैग लेना है, चिपकाना है, काफ़ी बढ़िया करा था। I think 12 minute या 10 मिनट का ड्यूरेशन था और ये लोग 7 फ्लैग निकाल चुके थे। एक फ्लैग उस लड़की के हाथ में था लेकिन वो लगा नहीं पाई थी। अगले राउंड में वो डीनो जो रैपर है, अच्छा बिग बॉस 16 में भी शिव था, अर्चना थी, एक रैपर था, खतरों के खिलाड़ी में भी एक रैपर है, शिव है, अर्चना है। और बिग बॉस 16 के अंदर आपने देखा था अब्दू को, जो कि इंडिया का नहीं है, वो कहाँ से है, वो है तजाकिस्तान से।
अब ये जो एक टेम्पलेट, ये जो एंडमॉल वाले या कलर्स वाले, जियो सिनेमा वाले, सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, कैसे ये टेम्पलेट फॉलो कर रहे हैं आप देखें। आपने देखा था बिग बॉस 16, वहां पर अब्दू था। बिग बॉस ओटीटी में जेड है, वो लेबनान का है, इंडियन नहीं है। और खतरों के खिलाड़ी में ये है सोंडोस जो कि मोरक्को की है। तो बिग बॉस 16 में तजाकिस्तान, बिग बॉस ओटीटी में लेबनान और खतरों के खिलाड़ी में मोरक्को वाली लड़की। कोई आश्चर्य की बात नहीं है अगर आपको ये मोरक्कन गर्ल बिग बॉस 17 में देखने को मिल जाए, because ये जो मेकर्स हैं, ये एंडमॉल वगैरह वाले, ये सब एक टेम्पलेट के अकॉर्डिंग कास्टिंग करते हैं। ये चीज़ें मेरे जहन में आई तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूं कि कैसे आउट ऑफ इंडिया के लोगों को तवज्जो दी जा रही है। हमारे इंडिया में इन लोगों को टैलेंट नहीं दिखता है, बाहरी लोगों को लेकर के आते हैं, उनके अंदर पता नहीं कौन से सुरखाब के पर जड़े दिखते हैं मेकर्स को। जबकि अगर आपने बिग बॉस के ऑडिशन वगैरह दिए हैं तो टर्म्स एंड कंडीशंस में क्लियरली लिखा रहता है कि ये जो शो है ये सिर्फ इंडियंस के लिए है और वो कोई इंसान, वो हर कोई इंसान जिसके पास इंडियन आईडी या एड्रेस प्रूफ है लाइक पैन कार्ड, पासपोर्ट वगैरह, वही लोग ऑडिशंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मतलब अगर एक कॉमनर को अप्लाई करना पड़ेगा तो वो इंडियन ही होना चाहिए, अदरवाइज मेकर्स अपनी सहूलियत के हिसाब से बाहरी लोगों को लेकर भी आ सकते हैं, सनी लियोनी हो या अब्दू हो या जड हो या ये सोंडोस करके। मतलब यहाँ के जो अपने हिंदुस्तानी लोग हैं इन्हें नहीं मौका मिलता। मतलब इनके लिए एक बात कही जाती है कि घोड़ों को नहीं मिलती घास, लेकिन बाहरी गधे आकर खाते हैं च्यवनप्राश। तो यहाँ जो सेकंड राउंड था, यहाँ पर डीनो और एक लड़की और थी, ये भी काफ़ी अच्छा करते हैं। हालांकि कम्युनिकेशन गैप बहुत हो रहा था क्योंकि ये जो स्टंट था यहाँ पर कोऑर्डिनेशन और कम्युनिकेशन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी। तो यहाँ पर ये डीनो और ये जो लड़की थी ये काफ़ी अच्छा कर लेता है। I think 8 flag इन लोगों ने निकाले। उसके बाद ये क्या नाम है यार, सलमान खान की जो हीरोइन थी ना, फोड़ी नाको तोड़ी नाको, डेजी शाह, जिसने कि Rohit Shetty को भी असिस्ट किया है उनकी फिल्मों में। तो एक बड़ा सा केज है गोल गोल सा, जिसके अंदर आपको खड़े रहना है, रोल करना है। ये स्टंट पिछली बार राजीव अडाते ने काफ़ी अच्छा करा था। मोहित जिस केज में था, मोहित मलिक, उस केज को शेरों ने पकड़ लिया था तो वो ज़्यादा अच्छा कर नहीं पाया था। तो यहाँ पर डेजी शाह और रोहित काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करते हैं। रोहित रॉय जिनका कि हैमस्ट्रिंग पुल हो गया था वो पहले वाले स्टंट में, इसके बावजूद उन्होंने काफ़ी बढ़िया दम दिखाया। ऑल्दो यहाँ पर रोहित रॉय और डेजी शाह दोनों की ही तारीफ बनती है क्योंकि दोनों अपने फोबिया से भी लड़ रहे थे। सामने शेर भी थे, बब्बर शेर, आपको रोल करते हुए जाना है। डेजी शाह पहले जाती है और जो केज था लोहे का था, उसके आसपास कुछ मैग्नेटिक वो प्लेट्स पड़ी थी, वो जितनी ज़्यादा चिपक जाएंगी कम समय में वो बंदा जीत जाएगा। तो डेजी ने काफ़ी अच्छा करा। और यहाँ पर Rohit Shetty की गाइडेंस कितनी इंपॉर्टेंस रखती है आपको दिखा होगा। ये डेजी शाह पूरा एड़ी चोटी का जोर लगा रही थी। जब Rohit Shetty बोलता है कि बॉडी रोल कर, तो वो गोल गोल जो पिंजरा है वो अपने आप रोल करने लगेगा। तो ये Rohit Shetty कितना ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रखता है। बाकी के जितने कंटेस्टेंट थे, जोर लगा जोर लगा जोर लगा जोर लगा, Rohit Shetty ने बोला बॉडी को रोल कर ले, एफर्ट भी कम लगेंगे तेरे और रिजल्ट भी ज़्यादा आएंगे। तो Rohit Shetty की गाइडेंस ने डेजी शाह को काफ़ी मदद करी। वहीं सेम स्टंट में अगले राउंड में आते हैं रोहित रॉय, जिनके साथ लक नहीं था क्योंकि वो जो प्लेट्स थी जिनमें कि चुंबक लगी थी वो प्लेट्स या तो उल्टी हो गई या फिर शेर के पंजे से वो थोड़ी सी निकल भी गई, एक दो जो प्लेट्स चिपकी थी।
वो निकल भी गई। रोहित रॉय काफ़ी जल्दबाजी भी कर रहे थे, काफ़ी तेजी से वो केज को घुमाए जा रहे थे, घुमाए जा रहे थे, जिस चक्कर में एक दो प्लेट जो लग गई थी वो भी निकल करके गिर गई थी। तो यहाँ पर डेजी शाह जीत जाती है। तो ये तीन स्टंट हुए हैं। सबसे पहला स्टंट वो हेलीकॉप्टर से लटकने वाला, उसके बाद वो दूसरा वाला स्टंट जिसमें कि डीनो और वो एक लड़की वो जीत जाते हैं, और ये तीसरा स्टंट जिसमें कि डेजी जीत गई और उसके हाथ से फियर फंदा उतर गया। बाकी ये जो कंटेस्टेंट है शीजान, अर्चना वगैरह, उनके स्टंट होंगे आज। आप बताइएगा कमेंट करके जिस तरह से कल का एपिसोड गया खतरों के खिलाड़ी का, Rohit Shetty ने बोला जरूर है कि खतरा होगा नेक्स्ट लेवल, लेकिन पहले एपिसोड में ऐसे कोई खास खतरनाक स्टंट देखने को नहीं मिले। इनफैक्ट स्टंट कम, वहां पर बकवास, ओवर एक्टिंग और वो गाने गाना, नदियों पार सजन दा थाना थाना, मतलब पिछली बार कनिका मान थी, उसके पहले एक और कोई थी यार वो बादशाह की बहन, अब यहाँ पर एक, एक और वो सिंगर आ चुकी है, तो टेम्पलेट वही चल रहा है। और bigg boss OTT के बारे में भी कमेंट करके बताइएगा, जिस तरह से फलक नाज, अविनाश और ये पूजा भट्ट भर भर के हिपोक्रेसी दिखाते रहते हैं। अविनाश जो कि हीरो नंबर समझ रहा था खुद को, लेकिन वो तो खच्चर भी नहीं है, इनफैक्ट वो तो डॉली बिंद्रा की सस्ती कॉपी बन चुका है। जिस तरह से उसका सिस्टम हैंग कर दिया एलविश ने, उसके बारे में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य व्यक्त कीजिएगा। ओवरऑल जो भी है आपके ओपिनियन कमेंट करके अवश्य बताएं। आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक जरूर करें और करें चैनल को सब्सक्राइब भी यदि आपने नहीं किया तो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.